So guys my name is Ashish and you are watching Wrestle Stroke. एक फॉर्मर डब्ल्यू डब्ल्यू के सुपरस्टार ने ये कह दिया है कि drew mcIntyre को अब डब्ल्यू डब्ल्यू में कोई भी अपॉर्चुनिटी नहीं मिलने वाला है और drew mcIntyre aew में जाने वाले हैं। तो आज की वीडियो हम लोग ये डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। चैनल पे पहली बार मीट करो तो जाओ जाकर सब्सक्राइब करो और चलिए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वेल गाइज, वो सुपरस्टार और कोई नहीं बल्कि टेडी लॉन्ग है। डब्ल्यू डब्ल्यू के hall of famer Teddy Long का एक इंटरव्यू देखने को मिलता है जहां पे उनसे पूछा जाता है कि क्या पॉसिबिलिटी है, क्या Drew McIntyre All Elite Wrestling को ज्वाइन कर सकते हैं। तो वो कुछ मतलब आप कह सकते हो कि घुमा फिरा के रिप्लाई देते हैं और वो सबसे पहले कहते हैं कि देखो डब्ल्यू डब्ल्यू उनको अब कोई भी अपॉर्चुनिटी देने वाला नहीं है टाइटल स्पॉट का, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू ऑलरेडी उन पे काफ़ी ज़्यादा मतलब ये मतलब आप कह सकते हो कि इन्वेस्ट कर चुकी है, वो पास्ट में काफ़ी ज़्यादा डब्ल्यू डब्ल्यू को दे चुके हैं। और ओवरऑल उनका ये कहना है कि डब्ल्यू डब्ल्यू से अब डब्ल्यू drew mcIntyre को कोई भी बेनिफिट नहीं है और मे बी मेरे को नहीं लग रहा कि उनको अब कोई और भी टाइटल का अपॉर्चुनिटी मिलने वाला है, मे बी यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए या वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप के लिए। तो उनका कहना यह है कि अगर aew उनको बुलाती है तो उनके लिए सबसे अच्छा ऑप्शन ये होगा कि वो ऑल एलीट रेसलिंग में चले जाएं। तो टेडी लॉन्ग का ये कहना है और डब्ल्यू डब्ल्यू ई में उनका कोई भी फ्यूचर नहीं है। तो गाइस अब आपको क्या लगता है कि जिस प्रकार से टेडी लॉन्ग ने कहा है कि drew mcIntyre का कोई भी फ्यूचर नहीं है मतलब डब्ल्यू डब्ल्यू ई में, तो क्या आपको लगता है कि क्या वो aew को ज्वाइन कर सकते हैं? गाइस रूमर्स काफ़ी ज़्यादा आ रहा है कि ऑल एलीट रेसलिंग में हमें drew mcIntyre का डेब्यू देखने को मिल सकता है और काफ़ी ज़्यादा ये भी रूमर्स आ रहे हैं कि जो aew का हमें ऑल इन शो देखने को मिलने वाला है लंदन में, हो सकता है कि वहीं पे हमें उनका डेब्यू देखने को मिल जाए। तो देखते हैं गाइस कि ऐसा चीज़ हमें देखने को मिलता है या नहीं, लेकिन टेडी लॉन्ग ने कुछ यही कहा है।